अब ही मैं हूँ आर्ट्स फेगल्टी में और आज क्यों कि हिजाब वर्सेज एजुकेशनल इंस्ट्यूशन एक बहुत बड़ा मुद्दा चल रहा है हिजाब वर्सेज इसको हम बोल सकते हैं भगवा तो आज हम बात करते हैं कुछ यहां के चात्रों से जो दिल्ली नुश् आज इनका डिसकुशन देखते हैं क्या होटा है नहीं पहना चाहिए है नहीं पहना चाहिए हिजाब अलाओ करना चाहिए नहीं करना चाहिए आपके अलाओ बिल्कुल नहीं करना चाहिए बिल्कुल इसके कुछ रीजन है पहले हमें यह देखना है कि मुद्दा उठा कहां यह कॉलिज से उठा है कि स्कूल से उठा है यह मेरे सबसे तो आपको पता होना चाहिए कि इस्कूल की ड्रेस कोड होती है मिल्कुल को ड्रेस कोड क्यों होती है इक्वैलिटी को इस्टैबलिश करने के लिए समानतों को अब यदी हम वहाँ एक ड्रेस-कोड रही बनाते हैं, तो अमीर व्यक्ति ऐसकता है, गरिप अपने तरह सकता है, तो उसे वैसी बहावना उथ होनी चाहिए। इसलिए सभी को इक्वल दिखाने के लिए इसकूल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब और किसा और सब्सक्राइब यगा। आज आप कहेंगे कि हमको इंस्टूशन अपने चाहिए इस तरह साप सुप्रीम कोड में कहा हमें जज अपना चाहिए तो इस तरह के प्रक्रिया में आप यह देखेंगे कि आप जो कहा जाता है कि रहा कोई कानून निर्मान की प्रक्रिय अपनाते हैं तो इसमें हमारा अनुछित 25 नहीं बनता है और जब हम पूब्लिक प्लस के बात करते हैं तो पब्लिक प्लेस में हमें ही देखना होता में कि एक तो जब आप यह पारत एक सेयल स्टैट है तब आप सेयलस स्टैट में आपको सब्सक्राइब और फेले का इसलिए हीजाफ का हम विरूद करते हैं हमारा हिंदु मैरी जैक्त आया जब से लेकर हमें पुश करा जा रहा है एक ही एक जात को फुश करा जा रहा है यह बोलके कि यूनिफॉर्मिटी उक्वैलिटी सिरफ और सिरफ इन पर ही अपलाई होती है इनी के सैकिलर आप यह बता है जब यह जितने भी हिजाब पहने वाल अपर चीज इंटराग्ट हो रही है और एक पुश इंटराग्ट हो रहा है और यह नहीं कह सकते कि परस्टली मेरा ही राइट है वहां पर और भी बच्चे आ रहे है वह भी रडियकलाइज हो तो आप अपने दो शब्दों में आपना चॉन्प्लीड किस तरीके से करना चा अधिकार्टाइक Заनूस स्लोग से बार भार भार ये कहते हैं एक कि बार इस स rain लोग आ की थे हमारा निजी अधिकार है। इसाई कम्यूटी तो नहीं पहनती हैं, हिंदू कम्यूटी के लोग भी बुर्का नहीं पहनती हैं, इसके बाद सिख कम्यूटी के लोग भी बुर्का नहीं पहनती हैं, केवल एक विशेश कम्यूटी के लोग ही बुर्का क्यों पहनते हैं, इसका मतलब यह है, यह आपका एक religious dress code है और आपका religious dress code एक secular देश में, एक secular institution के उपर impose नहीं किया जाएगा उसको थोपा नहीं जाएगा इसे आप माने ना माने या आपका निज़ादिकार नहीं हो सकता क्योंकि एक विशेश community की लोग बुरका पहनती है और हिजा पहनती है इसका मतलब है कि वो आपका पासल राइट नहीं है आपको उसके लिए इंबूज किया आता है पहनने के लिए वो आपका religious dress code है और जहम secular देश के बाद करते हैं तो किसी भी religious dress code को impose नहीं किया जाएगा secular institution के उपर तो मैं समझ नहीं पार हो इसको political document जो constitution है तो आप constitution पे चलिए वो आपको right देता है modes modes देता है आपको rights recognize करता है आपका उसका मतलब यह नहीं है कि आप एक particular मुद्दा उठागे उसे politicize करके आप public institutions को और state पे impose करते रहेंगे कि नहीं public right है public private right है आपको एक बात जाननी होगी कि in a constitutional democracy